पुलब खबर कोरिया से है जहाँ पर जिले में पुलिस की एक बार फिर चेतलागदार तस्मीर सामने आई है रक्षक पर ही भख्षक होने का आरोप लगा है ताज़ा मामला खंडवा थाना फ्रितर का है जोहां एक महिला ने टी आई समय दो कॉंस्टेवल पर दुश्कर्म कर किया इधर पुलिस ने एक तरफा कहर वई करते हुए पती को जेल में बंद कर दिया है और पैसों की मांग की है पूरी बारदात आपको उता दें मांगना पूरी होने पर इस बारदात को अंज़ाद जया गया मेरे सांथ बलतकार किये हैं सब तीनों ने बारी बारी से उमसंकर साहु ठाना परभारी और जसी आरख्छक और सुरेस्तिक गा तो मेरे पती को 31 तारी को फिर भें दिये जेल तो अब मैं अकेली हो गई और पूरी सवाले बोल रहे थे कि अगर किसी को बताएगी तो तेरे क तो यहीं तेरे घर में ही पिट्रोल शीरत के आग लगा देंगे और तू मर जाएगी जिंदे जिंदे और बोल देंगे हम लोग रिपोर्ट में लीग देंगे कि तुम्हारा पती फंस गया है जेल में इसलिए आत्म हत्या कर ली है और पैसा कर दिमांड भी किये थी एक ला इस 31 मई थाने में बठाया और 29 तारीक की रात को महिला के घर रात में गए उसका संदुक तोड़ करके एक लाग रुपर लूट लिया और उस महिला के साथ पारी-पारी से थाना प्रभारी और दो अरक्षक तीनों ने सामोहिक दुशकर में किया इस बात को लेकर कि आईज को दिया इस में टेक्निकल कुछ जाच चल रही है मैंने का सब एफ आई आर क्यों नहीं सुप्रिम कोट ने डिरेक्शन दिया है कि फर्स्ट आप एफ आई करेंगे देन आप्टर इंवेस्टिकेशन तो उन्होंने मुझसे कहा कि हम देख रहे हैं और सुप्रिम कोट क्या ह हम गारते हैं